So hello everyone, welcome to our YouTube channel Mystical Techs. और क्रिसमस है और क्रिसमस जैसी वाइब्स नहीं आ रही हैं, तो सबसे पहले क्रिसमस जैसी वाइब्स लाते हैं। तो अब आपको क्रिसमस जैसी वाइब्स आ रही होंगी क्योंकि हम गिव अवे भी करने वाले हैं इन्हीं बर्ड्स का। तो सेंटा क्लॉस वाली फीलिंग नहीं आ रही है, तो पहले सेंटा क्लॉस बन। तो अब आपको सेंटा क्लॉस वाली फीलिंग भी आ रही होगी। तो अब हमारी क्रिसमस वाली वाइब्स कंप्लीट हो चुकी हैं, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। So hello everyone, welcome to our YouTube channel Mystical Tech. So first of all, a Merry Christmas to all of you. जैसा कि आपको देख के लग ही गया होगा एकदम क्रिसमस वाली वाइब्स आ ही रही होंगी। तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Realme Buds Air Neo की। और इतना ही नहीं, क्रिसमस वीक है, it's all about gifts and presents. तो हम आपके लिए एक Giveaway भी करने वाले हैं इन्हीं Realme Buds Air Neo का। तो Giveaway में पार्ट करने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इन बर्ड्स का वाइट कलर है। यहाँ के साइड हमें इसकी प्राइस और थोड़े बहुत मैन्युफैक्चरिंग डेट देखने के लिए मिल जाती है। इसकी एक्सपायरी डेट तो होगी नहीं। और पीछे के साइड हमें यहाँ पे इसके फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, super low latency mode, dynamic bass boost, और यहाँ पे हमें open up auto connection, instant connection देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे हमारे पास ब्लूटूथ 5.0 है और यहाँ पे हमारे पास कुछ सेंसर्स भी हैं, स्मार्ट टच कंट्रोल। और यहाँ पे जो बैटरी लाइफ है वो ये लोग क्लेम कर रहे हैं 17 आवर्स की। तो देखते हैं, इनको जल्दी से कर लेते हैं अनबॉक्स और फिर बात करते हैं इनकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पे बॉक्स अनबॉक्स करते सहित हमारे पास मिल जाती है ये केस जो हमारे बर्ड्स हैं। और फिर बर्ड्स को हटाने के बाद हम देखते हैं हमें क्या क्या देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक पेपर है जिसमें हमें थोड़े बहुत टिप्स दिए हैं। और फिर उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक यूएसबी केबल है। ये यूएसबी 2.0 वाली केबल है, हमें इसमें यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। और उसके बाद हमें यहाँ पे एक स्टार्टिंग गाइड देखने के लिए मिल जाती है। तो ये सब रख देते हैं हम साइड में और फिर बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में और क्या आपको ये परचेज़ करने चाहिए या नहीं, और मेरा एक्सपीरियंस कैसा था इन्हें परचेज़ करके। तो यहाँ पे हम इन्हें जल्दी से कर लेते हैं ओपन। तो यहाँ पे जैसे ही आप बॉक्स ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो लाइट है ये ऑन हो जाएगी। और फिर हम निकाल लेते हैं इन बर्ड्स को। जो बर्ड्स का साइज़ है वो काफ़ी छोटा है, मैं कहूँगा उतना बड़ा मुझे नहीं लगा। और यहाँ पे जो बर्ड्स का वेट है वो सिर्फ 5 ग्राम्स है। और अगर बात की जाए यहाँ पे इसके डिज़ाइन के बारे में तो ये एकदम एप्पल एयरपॉड से ही इंस्पायर्ड है। यहाँ पे आपको वैसा ही देखने के लिए मिल जाएगा। और इन बर्ड्स की सबसे खास बात यह है कि ये अगर आप काफ़ी देर तक इन्हें अपने कान में भी लगाएंगे तो आपको पेन नहीं फील होगा, जैसे कि जो ट्यूब वाले बर्ड्स में होता है। और यहाँ पे हम दूसरा बर्ड भी निकाल लेते हैं और यहाँ पे हमें पीछे के साइड एक बटन देखने के लिए मिलता है, आगे के साइड एक लाइट देखने के लिए मिल जाती है। और पीछे के साइड हमें यहाँ पे डिज़ाइन बाय रियलमी देखने के लिए मिलता है। I hope so आपको दिख रहा होगा। और यहाँ के नीचे के साइड हमें एक USB 2.0 का वो देखने के लिए मिल जाता है पोर्ट। तो अब हम इसे रख देते हैं साइड में और जल्दी से कर लेते हैं सेटअप। फिर बात करते हैं इनकी साउंड क्वालिटी के बारे में, इनके बेस के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो मेरा फ़ोन है वो किसी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट है नहीं। तो यहाँ पे आप जैसे ही इन BUDS को ओपन करेंगे तो वहीं पे जो डिवाइस है वो जल्दी से कनेक्ट हो जाएगा realme buds air neo से। तो यहाँ पे जो गूगल इंस्टेंट कनेक्शन है वो यहाँ पे काफ़ी फास्ट वर्क करता है। आपको एक काफ़ी फास्ट एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलेगा, काफ़ी जल्दी से जो डिवाइस है वो कनेक्ट हो जाता है। अगर हम एक और बार इसे ट्राई करें तो मेरा ब्लूटूथ डिवाइस अभी किसी से कनेक्ट है नहीं। जैसे ही आप केस ओपन करेंगे वैसे ही जो डिवाइस है वो कनेक्ट हो जाएगा इन एयरपॉड से। तो अगर हम हमारे BUDS को निकाल लें केस के बाहर और फिर लगाएं इन्हें अपने कान में, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा फिट मुझे लगा, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिल रहा है। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये कान में गड़ रहे हैं या फिर आपको अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। यहाँ पे काफ़ी अच्छे से ये मेरे कान में फिट हो चुके हैं। और अगर अगर आप अपने फेस को हिलाएंगे या फिर आप जॉगिंग वॉगिंग करते टाइम इन्हें पहनना प्रेफर करेंगे तो मेरा नहीं ख्याल ये कान में से गिरने वाले हैं। चाहे आप कुछ भी कर लें, चाहे आप कितना भी भाग दौड़ लें, तो ये कान में से गिरेंगे तो नहीं। तो अगर हम अब गाना प्ले करके देखें तो अगर आप इसमें गाने सुनेंगे तो यहाँ मैंने गाना स्टार्ट कर दिए। तो अगर बात की जाए इसके बेस के बारे में तो बेस काफ़ी ज़्यादा लाउड और क्लियर मुझे यहाँ पे लगा। और इसमें 13 mm के आपको ड्राइवर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इट मीन्स जो साउंड क्वालिटी होने वाली है और ओवरऑल जो एक्सपीरियंस होने वाला है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है इन BUDS के साथ। और यहाँ पे इतना ही नहीं, आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप डबल टैप करेंगे तो जो गाना है वो प्ले पॉज हो जाएगा। हाँ, और अगर आपको यहाँ पे गाना चेंज करना हो तो फिर अगर आप ट्रिपल टैप करेंगे तो गाना चेंज हो जाएगा। हाँ, यहाँ पे जो सेंसर्स हैं वो काफ़ी प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। आपको काफ़ी सारे सेंसर्स मिल जाएंगे अगर आप Realme Link ऐप डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे आप इन्हें कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। अगर और अगर बात की जाए इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में तो साउंड क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्लियर मुझे लगी, काफ़ी ज़्यादा लाउड लगी। अगर आप इन्हें काफ़ी देर तक अपने कान में भी पहन के रखेंगे तो भी आपको पेन नहीं होगा या फिर अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। और अगर आप गाने फुल वॉल्यूम में भी सुनेंगे तो काफ़ी क्लियर साउंड वहाँ पे रहेगा, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि साउंड फट रहा है।
और अगर बात की जाए इन एयरबड्स के बैटरी बैकअप के बारे में तो सिंगल चार्ज पे आपको इन एयरबड्स से तीन आवर्स का बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर बात करें विद केस तो विद केस यहाँ पे आपको 17 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा। इट मीन्स आप ऑलमोस्ट सिक्स टाइम्स इन के बड्स को फुल्ली चार्ज कर पाएंगे, तो एक यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है। और अगर बात की जाए इनके कॉलिंग मोड के बारे में तो चलिए हम हमारे किसी दोस्त को कॉल करके देखते हैं और फिर देखते हैं इसकी कॉलिंग टेस्ट के बारे में कि क्या ये एयरपॉड्स कॉलिंग करवा पाएंगे। तो अब कर लेते हैं हम यहाँ पे किसी को कॉल और फिर देखते हैं इनके एयरपॉड्स के कॉलिंग टेस्ट के बारे में। हेलो, हाँ भाई वीडियो बना रहे थे, आवाज़ आ रही है प्रॉपरली? हाँ, क्या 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 मतलब डंडा ले और क्या? Hello hello hello, I think ये तो गुस्सा हो गया, पर कोई नहीं, कॉलिंग काफ़ी अच्छे से करवा रहे हैं। यहाँ पे मुझे काफ़ी क्लियरली वॉइस आ रही थी और आई थिंक उसे भी आ रही होगी, तभी उसने, खैर क्या बोलें। बाकी कॉलिंग आई थिंक आपके यहाँ पे अच्छे से हो जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कॉलिंग करने के लिए। अगर बात की जाती इन एयरपॉड्स के Giveaway के बारे में तो Giveaway में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इस वीडियो को एक लाइक देना है, कमेंट में अपनी Instagram आईडी देनी है और मुझे Instagram पे फॉलो करना है और चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करना है। जैसे ही हमारे थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे हम Giveaway का रिजल्ट अनाउंस कर देंगे। यूजुअली हमें एक महीना लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा थाउजेंड कंप्लीट करने में, और अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप थाउजेंड कितनी जल्दी कंप्लीट कराते हैं। जैसे ही थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे मैं रैंडम पिकर वेबसाइट से इन एयरपॉड्स का Giveaway कर दूंगा। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।